नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो में Ritikal को पढ़ रहे थे और Ritikal हमने लगभग लगभग समाप्त कर लिया है। और इससे रिलेटेड जितने भी हमारे 10-11 जो लेक्चर्स हैं वो हमने इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसमें रख दिए हैं। आप चाहें तो उन लेक्चर्स को भी पहले देख सकते हैं। आज का जो हमारा ये लेक्चर है ये पूरा का पूरा हमारा Ritikal से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनके ऊपर हमने रखा है। इसके अलावा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी हमने बहुत सारे अपने क्वेश्चंस को Ritikal से संबंधित जो भी हमने लेक्चर्स तैयार किए हैं उनसे जितने भी प्रश्न जो महत्वपूर्ण थे, जो बनते थे, वो हमने टेलीग्राम ग्रुप में अपने क्विज के माध्यम से कर लिए थे। आप चाहते हैं कि आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के जरिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी सीधे जुड़ सकते हैं, जहां पर हमने बहुत सारे प्रश्न अपने discuss कर लिए हैं Ritikal से संबंधित। तो आज एक न्यूज़ आप देखेंगे कि जिस तरीके से यूट्यूब वगैरह वगैरह और हर जगह ये चीज़ फैल रही है कि हमारा जो जेआरएफ दिसंबर 2020 का जो एग्ज़ाम होना था, 20 की जो साइकिल थी, है ना, उसका जो एग्ज़ाम है वो कब अब कंडक्ट होगा, 2 मई से लेकर के 17 मई के बीच में ये परीक्षा होगी। तो बड़ी न्यूज़ है और काफ़ी हद तक इसके चांसेस हैं कि ये सही होगी और ऐसे में हमें अपनी तैयारियों को और ज़्यादा मजबूत करने की ज़रूरत है। और इसी के चलते हमने आज की ये प्रश्नोत्तरी रखी है कि हमारी तैयारियां कितनी हैं और कितने प्रश्न हम जो है सही तरीके से कर पाते हैं। तो आप सब लोगों के लिए बेस्ट विशेज़ की जो भी एग्ज़ाम अब होने जा रहा है लगभग 2-3 महीने बाद, इसके लिए आप पूरे तरीके से कमर कस लेंगे और अपनी तैयारियों को और ज़्यादा मजबूती प्रदान करेंगे। आप चाहें तो Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, यहाँ पर हम कंप्लीट तैयारियाँ करवा रहे हैं ugc net jrf hindi की। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम प्रश्न संख्या एक देख लेते हैं कि क्या है। यहाँ पर प्रश्न है, देखिए, सांचा चाहे जैसा भी रहा हो इसमें ढली श्रृंगारिकता ही है, Ritikal के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो देखिए, जो भी प्रश्न ugc net या अन्य जो प्रश्न होते हैं, प्रश्न पे जो परीक्षाएं होती हैं उसमें जो भी प्रश्न रखे जाते हैं वो अपनी महत्वता किसी न किसी तरीके से रखते ही हैं, चाहे उसके जो विकल्प दिए गए हैं वो भी अपने आप में महत्वपूर्ण होते ही हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला विकल्प है देखिए वो है भगीरथ मिश्र। तो भगीरथ मिश्र Ritikal में अपनी महत्वता इसलिए रखते हैं क्योंकि इन्होंने Ritikal का नामकरण करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो देखिए, भगीरथ मिश्र ने जो Ritikal को नाम दिया है, इन्होंने क्या नाम दिया था? कलाकाल नाम दिया था। और कलाकाल नाम इन्होंने इनके साथ और किस किस ने कहा है? रामकुमार वर्मा ने कहा है और साथ ही साथ रमाशंकर शुक्ल रसाल ने भी कलाकाल नाम दिया है।
ठीक है, फिर आते हैं दूसरे नंबर पर डॉक्टर नगेंद्र। तो डॉक्टर नगेंद्र हिंदी साहित्य के प्रमुख आलोचकों में अपना नाम रखते हैं और इन्होंने बहुत अपना जो हिंदी साहित्य का इतिहास जिसका संपादन इन्होंने किया है, देखिए उसमें इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हुई हैं। तो तीसरा जो विकल्प है देखिए विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। तो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र अपनी महत्वता Ritikal में सबसे ज़्यादा इसलिए रखते हैं क्योंकि इन्होंने Ritikal को तीन धाराओं में विभाजित करने का सबसे सशक्त कार्य किया है और उसी के आधार पर हम आज भी Ritikal को तीन धाराओं में विभाजित करते हैं। तो रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्त तीन धाराओं में इन्होंने ही विभाजित किया है, इसलिए विश्वनाथ प्रसाद मिश्र को यहाँ पर विकल्प में रखा गया है। और चौथे जो रामस्वरूप चतुर्वेदी हैं, देखिए इन्होंने हिंदी साहित्य और संवेदना का जो विकास पुस्तक या जो रचना लिखी है इन्होंने, आलोचनात्मक कृति है इनकी, है ना। तो इसमें भी इनके जो कथन हैं वो कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर ये वाला जो कथन कहा गया है देखिए कि सांचा चाहे कैसा भी रहा हो, इसमें ढली केवल श्रृंगारिकता ही है। तो ये बात कही है Ritikal के संदर्भ में डॉक्टर नगेंद्र ने। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या दो क्या है देखिए, ये कहते हैं कि चिंतामणि का कौन सा ग्रंथ छंद निरूपक है। तो देखिए छंद निरूपक ग्रंथ पूछा गया है चिंतामणि त्रिपाठी का। तो देखिए चिंतामणि त्रिपाठी को सबसे पहली बात तो ये है कि इनको Ritikal का प्रवर्तक किसने माना है, ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। ठीक है, लेकिन कुछ एक विद्वान किसको मानते हैं, वो मानते हैं आपके जो केशव हुए हैं, जिसमें डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त हो गया, डॉक्टर नगेंद्र हो गया, ये केशव को मानते हैं। और साथ ही साथ आपका जो जो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं वो भी केशव को ही मानते हैं कि ये रीतिकालीन प्रवर्तक हैं। लेकिन चिंतामणि को प्रवर्तक माना है रामचंद्र शुक्ल ने और इन्होंने अनेक ग्रंथ लिखे हैं और ये सर्वांग निरूपक कवियों में माना जाता है चिंतामणि को भी। ठीक है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि इन इनका कौन सा ग्रंथ छंद निरूपक है, मतलब ऐसा कौन सा इनका ग्रंथ है जिसमें इन्होंने छंदों का विवेचन किया है। तो देखिए विकल्प हैं, दो ही रचनाएं इसमें दी गई हैं, पिंगल और कविकुल कल्पतरु, या फिर कहते हैं कि इन दोनों में रचनाएं छंद निरूपक है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, पिंगल। तो कई जगह इस रचना का नाम सिंपल आपको पिंगल ही दिखेगा और कई जगह इनकी इस रचना का नाम छंद विचार पिंगल दिया जाएगा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं रहना है। अगर सिंपल पिंगल भी है और चिंतामणि की रचना बोला गया है तो वो चिंतामणि की ही मानी जाएगी, अगर छंद विचार पिंगल है तो भी वो इन्हीं की ही रचना है और छंद विचार पिंगल ही इनकी क्या है, छंद निरूपक रचना मानी जाती है। जबकि अगर हम बात करें कवि कुल कल्पतरु की, तो ये इनका किस तरीके का ग्रंथ है, देखिए ये है इनका सर्वांग निरूपक ग्रंथ। इसमें इन्होंने काव्य के हर एक अंगों का वर्णन या विवेचन किया हुआ है। तो इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, पिंगल। प्रश्न संख्या तीन देख लेते हैं हम। तीसरा जो प्रश्न है देखिए, रीति सिद्ध कवि वे कवि कहलाए। तो देखिए Ritikal से संबंध में सबसे जो पहला ही लेक्चर हमारा था, जहां पर हमने तीनों धाराओं के कवियों को या तीनों धाराओं की जो प्रवृत्तियां थी उनको अच्छे तरीके से समझा था कि रीति सिद्ध क्या है, रीतिबद्ध क्या है और रीति मुक्त क्या है। तो यहाँ पर प्रश्न भी वैसे ही रखा गया है कि जो कवि आश्रयदाताओं की प्रशंसा करने करके अर्थ सिद्ध करते थे, क्या वो रीति सिद्ध कवि थे? दूसरा विकल्प है देखिए, जिन कवियों ने कोई लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा किंतु अपने काव्य में रीति परंपरा का अनुसरण जरूर किया। तो ये दूसरा जो कथन है देखिए, ये बिल्कुल सही कथन है। ये कहते हैं कि जिन कवियों ने कोई लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा किंतु अपने काव्य में रीति परंपरा का अनुसरण जरूर किया, तो यही क्या है, ये रीति सिद्ध कवि माने जाते हैं। फिर अगला विकल्प भी देख लेते हैं कि जिन कवियों ने स्वच्छंद रचना की वो कवि कैसे कहलाते थे, वो कहलाते थे रीति मुक्त कवि। और तीसरी जो अगला जो विकल्प है देखिए, जिन कवियों ने भक्ति एवं नीति परक काव्य रचना की, तो भक्ति और नीति परक जो काव्य रचना रची गई वो बहुत कम रचनाएं आपके Ritikal में रची गई हैं, इसलिए इनको अन्य जो प्रवृत्तियां हैं इसके अंतर्गत रखा जाता है। तो यहाँ पर जो विकल्प नंबर दो है देखिए, जिन कवियों ने जो संस्कृत के कवि थे या लक्षण ग्रंथ का मतलब वही है कि संस्कृत के ग्रंथों का जो अनुसरण किया कवियों के ग्रंथों का, और अनुसरण उन्होंने सिर्फ अनुसरण किया लेकिन अपने जो काव्य में है उन्होंने अपने कवि कर्म को ही महत्वता दी, अपने उस कवि कर्म को ही उन्होंने ज़्यादा नरिश किया। ठीक है, तो वो चीज़ क्या है, वो रीति सिद्ध कवियों में देखने को मिलती है, तो इसलिए विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। क्लियर है। अब आता है देखिए प्रश्न संख्या चार, कौन सी रचना चिंतामणि त्रिपाठी की नहीं है? तो देखिए चिंतामणि से रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर दूसरा प्रश्न पूछा गया है कि इनकी रचना कौन सी इसमें नहीं है। काव्य विवेक है, काव्य निर्णय या काव्य कल्पद्रुम या फिर श्रृंगार मंजरी। तो इस तरीके से जो कूट वाले प्रश्न है ये आपने देखा होगा कि ugc net की परीक्षा में अब ज़्यादातर पूछे जाने लगे हैं कि दो रचनाएं होती हैं, दो नहीं होती हैं, या फिर एक ही होती है अन्य नहीं होती हैं। इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। तो ऐसे प्रश्नों के लिए भी हमें तैयार रहने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर जो चिंतामणि त्रिपाठी की रचना नहीं है, देखिए सबसे पहली बात है इसमें जो काव्य निर्णय है ये किसकी रचना है, ये भिखारी दास की रचना है। अगर बात करें काव्य कल्पद्रुम की तो ये वाली रचना किसकी है, देखिए ये सेनापति की रचना मानी जाती है। ठीक है, तो सेनापति आपके रीति सिद्ध कवियों में भी आते हैं और दूसरा हम इनको लेते हैं जो आपके राम भक्ति काव्यधारा के कवि हैं उनमें भी हम इनको मानते हैं। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए दो और तीन, मतलब विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। काव्य विवेक भी इनकी रचना है और श्रृंगार मंजरी रचना भी किसकी है, ये चिंतामणि की रचना है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पांच, अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणा लीन काव्य पंक्ति देव की किस रचना की है?
तो देखिए ये पंक्ति आपने बहुत बार परीक्षा में देखी होगी, अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लीन, काव्य पंक्ति देव की किस रचना की है। बहुत बार इसको पूछा जाता है और यहाँ पर यह पूछा गया है कि देव की तो ये है लेकिन किस रचना से इसको लिया गया है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर चार, शब्द रसायन। तो जो इनकी शब्द रसायन रचना है, देखिए इसका जो दूसरा नाम है, ये क्या नाम है इसका? इसका नाम है काव्य रसायन। तो काव्य रसायन से हम क्या चीज़ समझते हैं, देखिए कि इस रचना में जो महत्वपूर्ण चीज़ है इसमें शब्द शक्ति और रस का वर्णन इसमें देखने को मिलता है शब्द रसायन और काव्य रसायन में। तो काव्य से ही सीधा सा अर्थ है कि इसमें इन्होंने बात की है आपकी जो भी शब्द शक्तियां हैं या अभिधा उत्तम काव्य मतलब शब्द शक्ति है ना ये, तो ये चीज़ किस कौन मानते हैं, ये मानते हैं आपके जो देव हैं, ठीक है। और अगर हम रस विलास की बात करें तो देखिए रस विलास में इन्होंने राजा जो मोतीलाल है इसको समर्पित रचना माना जाता है ये कि ये राजा रस विलास सॉरी राजा मोतीलाल को इन्होंने समर्पित की थी ये वाली रचना। जाति विलास में इन्होंने विभिन्न विभिन्न जातियों और प्रदेशों की स्त्रियों का जो वर्णन इसमें किया है जाति विलास में, नाम से ही पता चल रहा है। और सुख सागर तरंग ये इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। और ये रचना जो है इसको डॉक्टर नगेंद्र ने क्या माना है, देखिए नायिका भेद का विश्वकोश माना है सुख सागर तरंग को। और इस सुख सागर तरंग का जो संपादन है वो मिश्र बंधुओं के जो पिता हुए हैं देखिए बालदत्त मिश्र, उन्होंने इसका संपादन किया है, ठीक है। तो ये थी आप जो देव की अलग अलग रचनाएं थी, चार चारों की चारों मैंने आपके बीच में discuss कर ली हैं कि कौन सी रचना है और प्रस्तुत जो पंक्तियां हैं वो किस रचना में इन्होंने कही हैं। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है शब्द रसायन। क्लियर है। प्रश्न संख्या छः देख लेते हैं हम। भक्ति, श्रृंगार और वीर, इन तीनों विषयों पर अधिकार पूर्वक किसने लिखा है? तो देखिए तीन चीज़ें हैं इसमें, भक्ति, श्रृंगार और वीर, इन तीन विषयों पर सबसे ज़्यादा किसने लिखा है? तो भूषण है, मतीराम है, पद्माकर है या फिर सुरती मिश्र हैं। तो देखिए भूषण ने तो वीर रस पे ही लिखा है ज़्यादातर, है ना। मतीराम ने भी आपको आपका किस पे लिखा है इन्होंने, इन्होंने आपके जो दूसरे ग्रंथ हैं वो लिखे हैं। और फिर आपका जो पद्माकर आता है तो पद्माकर ने भक्ति, श्रृंगार और वीर इन तीनों ग्रंथों की तीन विषयों पर रचना इन्होंने रची है, ठीक है। जबकि सुरती मिश्र भी इसमें शामिल नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर आ, कौन सा, इसमें विकल्प नंबर तीन सही उत्तर होगा देखिए पद्माकर। तो पद्माकर ने भक्ति, श्रृंगार और वीर तीनों विषयों पर लिखा हुआ है। क्लियर है। प्रश्न संख्या छः के बाद अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं, सातवां, नगेंद्र बिहारी को क्या मानते हैं? तो देखिए इस प्रश्न को भी हमने discuss कर लिया था, अच्छे से बताया हुआ भी था हमने कि जब हम इसके बारे में पढ़ रहे थे तो जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए वो मानते हैं इनको ध्वनिवादी कवि। ठीक है, जबकि रसवादी इसको किसने माना है? ये मानते हैं रामचंद्र शुक्ल जी ने। तो रामचंद्र शुक्ल मानते हैं रसवादी और अलंकारवादी और ध्वनिवादी तो ये है ही नहीं। ठीक है, तो ये चीज़ नहीं आएगी, ये दो पूछे जाने की ज़्यादातर संभावनाएं रहती हैं, ध्वनिवादी किसने कहा या फिर रसवादी किसने कहा है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या आठ, साजी चतुरंग वीर रंग में तुरंग चढ़ी काव्य पंक्ति किसकी है? तो देखिए चतुरंग वीर रंग में तुरंग चढ़ी, तो यहाँ पर थोड़ा सा जो तीनों विकल्प हैं देखिए ये सस्पेंस में डालने वाले हैं। क्यों? क्योंकि भूषण भी वीर रस के लेखक रहे हैं रीतिकालीन, पद्माकर ने भी, भी ने भी जो वीर रसात्मक रचनाएं रची हैं, अभी हम पीछे वाले प्रश्न में ही discuss कर चुके हैं इस चीज़ को, और ठाकुर भी अच्छे कवि के साथ साथ एक योद्धा भी माने जाते हैं। तो तीनों कवि अपने आप में क्या हैं, वीर रसात्मक कवि माने जाते हैं। लेकिन ये जो वाली जो पंक्तियाँ हैं ये किसकी हैं? देखिए ये हैं भूषण की, और भूषण की जो रचनाएं हैं वो मैंने आपको अच्छे तरीके से discuss करवा ली हैं कि किस रचना में इन्होंने किस चीज़ का वर्णन किया हुआ है। यहाँ पर सिंपली पंक्ति पूछी गई है तो वो भूषण है होगा, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या नौ, असत्य कथन का चयन कीजिए। तो इस तरीके के प्रश्न भी ugc net की परीक्षा में पूछे जाते हैं। यहाँ पर श्रृंगार मंजरी का वर्ण विषय नायिका भेद है, तो बिल्कुल सही बात है। और श्रृंगार मंजरी पहले ही हम पढ़ चुके हैं कि चिंतामणि त्रिपाठी की रचना है। ठीक है, उसके बाद ललित ललाम का वर्ण विषय अलंकार विवेचन है। तो ललित ललाम किसकी रचना है? ये है मतिराम की रचना। ठीक है, तो मतिराम की जो रचना है देखिए इसका जो विषय इन्होंने क्या माना है, अलंकार विवेचन। ठीक है, एंड उसके बाद तीसरा जो विकल्प है देखिए मति जो वृत्त विचार में रस विवेचन का वर्णन किया गया है। तो देखिए ये वाली पंक्ति क्या है, ये अपने आप में गलत है। क्यों? क्योंकि जो वृत्त विचार है इसमें किस चीज़ का वर्णन किया गया है, देखिए वृत्त विचार में जो है रस का विवेचन न करके इसमें छंद विवेचन किया गया है। और वृत्त विचार किसकी रचना है, देखिए ये ये है आपका जो कवि हुए हैं सुखदेव मिश्र। तो सुखदेव मिश्र की जो रचना है वृत्त विचार, और सुखदेव मिश्र के बारे में हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि जो राजा राज सिंह गौड़ थे इन्होंने इनको कविराज की उपाधि दी थी। ठीक है, तो इसलिए ये वाला कथन क्या है, अपने आप में असत्य कथन माना जाता है। क्यों? क्योंकि वृत्त विचार छंद निरूपक ग्रंथ है और इनके छंद निरूपण को देखते हुए ही जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं देखिए इन्होंने कहा था कि छंद शास्त्र पर इनका सा विशद निरूपण और किसी कवि ने नहीं किया है। तो ये सुखदेव मिश्र के संदर्भ में शुक्ल ने कहा था। तो तीसरा विकल्प इसमें क्या होगा, सही होगा। ठीक है, आखिरी जो है देखिए पद्माभरण में अलंकारों को विवेचित किया गया है। तो पद्माभरण किसकी है, ये पद्माकर भट्ट की रचना है। ठीक है, तो इसमें अलंकार का विवेचन हुआ है, ये बात बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या दस, शशिनाथ किस रीतिकालीन सर्वांग निरूपक कवि का नाम है? तो देखिए, शशिनाथ किस रीतिकालीन सर्वांग निरूपक कवि का नाम पूछा गया है। तो इनमें से जो विकल्प नंबर चार है देखिए, कोई नहीं। तो शशिनाथ किसका नाम था? ये था सोमनाथ का। तो सोमनाथ जिनकी प्रसिद्ध रचना कौन सी है? रस पीयूष निधि। तो इसके बारे में आपने देखा होगा कि बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, तो इसलिए उसको याद रखना है। और ये जो नाम है ये इसमें नहीं आएंगे, क्योंकि प्रश्न इस तरीके से पूछा गया है देखिए कि जो आपके शशिनाथ रीतिकालीन सर्वांग निरूपक पूछा गया है, जबकि जो Ritikal के जो रस निरूपक कवि हैं वो ये तीन हैं। ठीक है, जिसमें रघुनाथ भी है, शंभुनाथ भी है और शिवनाथ भी है। रघुनाथ की जो प्रसिद्ध रचना है देखिए वो कौन सी है? वो है काव्य कलाधर। ठीक है, जबकि शंभुनाथ जो दूसरे यहाँ पर विकल्प में रखा गया है, जिनको इन इन्होंने जो दो रस निरूपक ग्रंथ लिखे हैं, रस कलोल और रस तरंगिणी, और शिवनाथ, तो शिवनाथ ने जो लिखा है देखिए वो है आपका रस सृष्टि। तो ये इनके रस निरूपक ग्रंथ हैं, है ना। तो यहाँ पर सोमनाथ इसका सही उत्तर होगा, लेकिन वो विकल्प में कहीं भी नहीं दिया हुआ है। प्रश्न संख्या ग्यारह हम देख लेते हैं, सही क्रम में रखने को कहा गया है। तो देखिए सबसे पहले इसमें बताया गया है रसिक प्रिया, तो रसिक प्रिया थी पंद्रह सौ इक्यानवे में, बिल्कुल सही है। काव्य विवेक, हालांकि इसका जो समय है वो किसी भी पुस्तक में सही तरीके से नहीं मिलता है, लेकिन अगर हम बात करें देखिए काव्य विवेक रचना की, तो ये चिंतामणि त्रिपाठी की माना जाती है और चिंतामणि त्रिपाठी सबसे पहले इसमें आ जाते हैं। ठीक है, तो इसका जो रचना वर्ष है वो मालूम नहीं है, लेकिन चिंतामणि के आधार पर हम मान सकते हैं कि रसिक प्रिया के बाद जो दूसरी रचना आएगी वो कौन सी आएगी, काव्य विवेक ही आएगी। फिर उसके बाद अगली जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए वो है वृत्त कौमुदी, और वृत्त कौमुदी की जो का जो रचना काल है देखिए वो है सोलह सौ अस्सी। ठीक है, तो सोलह सौ अस्सी के आसपास इसको लिखा गया है। और आखिरी जो रचना है वो है द्रोण पर्व। तो द्रोण पर्व जो कुलपति मिश्र की रचना है देखिए ये सत्रह सौ सॉरी जो द्रोण पर्व है वो सोलह सौ अस्सी में आएगा, तो विकल्प नंबर तीसरा जो है ये सोलह सौ अस्सी में होगा। और जो वृत्त कौमुदी है देखिए विकल्प नंबर दो जो होगा इसका ये सही होगा, इसमें द्रोण पर्व सोलह सौ अस्सी और वृत्त कौमुदी जो है ये सत्रह सौ एक को होगा। तो वृत्त कौमुदी जो रचना है देखिए ये किसकी रचना है, ये है मतीराम की रचना। ठीक है, ये इन्होंने सत्रह सौ एक में लिखी थी। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। सबसे पहले पंद्रह सौ इक्यानवे में कौन सी रचना आएगी, रसिक प्रिया, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर काव्य विवेक चिंतामणि त्रिपाठी की, और द्रोण पर्व सोलह सौ अस्सी में जो किसकी रचना है देखिए ये रचना है आपकी कुलपति मिश्र की, और आखिर में जो आएगा आपका वृत्त कौमुदी सत्रह सौ एक में जो मतीराम की रचना है। ठीक है, तो ये इसका सही क्रम होगा।
अगला प्रश्न है देखिए, रीति से तात्पर्य उन लक्षण ग्रंथों से है जिनमें रस, अलंकार, वक्रोक्ति एवं ध्वनि आदि के भेद, स्वरूप व अवयव आदि के लक्षण दिए गए हों। यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन है भगीरथ मिश्र का। विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। और मैंने पहले ही आपको discuss कर लिया था कि जो भगीरथ मिश्र है इनका योगदान आपका इसमें कहीं ना कहीं Ritikal में माना जाता है। ठीक है, आगे है देखिए प्रश्न संख्या चौदह तेरह, भूषण का मूल नाम मनीराम किसने बताया है? तो देखिए जो भूषण हुए हैं, कहा यह जाता है कि इनका जो वास्तविक नाम है वही अपने आप में एक शोध का विषय आज के समय में बन चुका है। लेकिन अधिकतर जो विद्वान मानते हैं कि इनका जो मूल नाम क्या था वो घनश्याम है। लेकिन यहाँ पर पूछा यह गया है कि इनका जो मूल नाम है वो मनीराम किसने बताया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, गणपति चंद्र गुप्त। तो गुप्त मानते हैं कि इनका जो नाम है देखिए क्या नाम है इनका, मनीराम। ठीक है, तो ये माना है गणपति चंद्र गुप्त जी ने। लेकिन इसके साथ ही साथ ये मानते हैं इनका जो दूसरा मूल नाम है वो पतिराम, वो भी गणपति चंद्र गुप्त ने ही माना है। जबकि विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इनका जो मूल नाम माना है देखिए घनश्याम माना है, और यही सर्वमान्य भी माना जाता है। लेकिन फिर भी बहुत सारे विद्वान ये मानते हैं कि ये भी इसका मूल नाम नहीं है। ठीक है, तो ये विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। मनीराम किसने बताया है? गणपति चंद्र गुप्त जी ने। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौदह है देखिए, सुजान सागर नाम से घनानंद की रचनाओं का संग्रह किसने प्रकाशित करवाया? तो देखिए ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सुजान सागर नाम से घनानंद की रचनाओं का संग्रह है। तो देखिए सबसे पहले अगर घनानंद की रचनाओं का संग्रह किया तो ब्रजनाथ ने, ठीक है, सबसे पहले इन्होंने इनकी रचनाओं को संग्रहित किया है। ठीक है, फिर आता है आपका दूसरे नंबर पर देखिए जो तीसरे नंबर पर भारतेंदु हरिश्चंद्र है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने सुंदरी तिलक नाम से करवाया इसका, है ना, सुंदरी तिलक। ठीक है, उसके बाद जो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं तो इन्होंने घनानंद ग्रंथावली के नाम से इनकी रचनाओं का संकलन किया है या संग्रह करवाया, संग्रह का प्रकाशन करवाया। लेकिन जो जगन्नाथ दास रत्नाकर हुए हैं देखिए ये इसका सही उत्तर होगा, इन्होंने ही सुजान सागर नाम से घनानंद की जो रचनाएं हैं उनका संग्रह प्रकाशित करवाया है जगन्नाथ दास रत्नाकर ने। तो देखिए चार विकल्प हैं, चारों मैंने आपको बता दिए हैं। और जगन्नाथ दास रत्नाकर ने कब इसका संग्रह का प्रकाशन करवाया था ये आपके लिए प्रश्न मैं छोड़ता हूं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या पंद्रह, हिंदी में सर्वाधिक विस्तृत छंद विवेचन वाला ग्रंथ कौन सा है? तो देखिए छंद विवेचन वाला सबसे जो विस्तृत ग्रंथ माना जाता है यह है छंदार्णव पिंगल। तो छंदार्णव पिंगल किसकी रचना है? देखिए ये है आपका जो महत्वपूर्ण सॉरी कवि हुए हैं Ritikal के, है ना, तो ये भिखारी दास। ठीक है, तो कई जगह सिंपल छंदार्णव भी इसका नाम लिखा होगा, कई जगह छंदार्णव पिंगल भी होगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपने याद रखना है। ठीक है, तो विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या सोलह, अलंकार विवेचन में भूषण ने अपना आदर्श किसे माना है? तो देखिए अलंकार विवेचन में भूषण मानते थे मतीराम के ललित ललाम को आदर्श। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या सत्रह, असंगत युगम का चयन कीजिए। तो इस तरीके के प्रश्न भी यूजीसी नेट और अन्य परीक्षाओं में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए काव्य कल्पद्रुम जो हम पहले प्रश्न, पहले या दूसरे प्रश्न हमने रखा था वहाँ पर कि कौन सी रचना इनकी नहीं है चिंतामणि त्रिपाठी की, तो वहाँ पर काव्य कल्पद्रुम था, तो ये सेनापति की है, सही है। श्रृंगार लतिका तोष कवि की है, तो ये गलत विकल्प है। श्रृंगार लतिका किसकी है? ये है आपकी द्विजदेव की। ठीक है, तो आपका दूसरा वाला विकल्प इसमें क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ठीक है, इश्कनामा बोधा की है और इश्कलता की बात अगर की जाए तो वो किसकी है? वो घनानंद की रचना मानी जाती है। फिर आता है श्रृंगार लता, तो ये सुखदेव मिश्र की रचना है, बिल्कुल सही है। तो बी जो विकल्प है देखिए विकल्प नंबर दो, वो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या अट्ठारह, जो कुछ हलचल है वह भीतर की है, बाहर से वियोग प्रशांत और गंभीर है। घनानंद के वियोग के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन है डॉक्टर रामविलास शर्मा का। घनानंद के संबंध में इन्होंने ये चीज़ कही हुई है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस, भूषण और देव दोनों ने शब्दों को, शब्दों का बहुत अंग भंग किया है, यह कथन किसका है? तो देखिए ऐसी बात कौन कह सकता है? एक ही व्यक्ति हिंदी साहित्य में, और वो है रामचंद्र शुक्ल जी। इन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास में ये चीज़ कही है कि भूषण और देव ने शब्दों का क्या किया है, बहुत अंग भंग किया है, और जहाँ पर देव के बारे में ये लिखते हैं वहाँ पर इन्होंने ये बात कही हुई है। ठीक है, तो इसका जो विकल्प नंबर दो है देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, वो सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, केशव की रामचंद्रिका की प्रतिस्पर्धा में कृष्ण चंद्रिका लिखने वाले रीतिकालीन कृष्ण कवि कौन हैं? तो देखिए केशव ने जो रामचरितमानस है उसकी प्रतिस्पर्धा में रामचंद्रिका लिखी, ठीक है, उसके बाद उसकी प्रतिस्पर्धा में कृष्ण चंद्रिका लिखी गई रामचंद्रिका की, वो किसने लिखी है? ये लिखी है गुमान मिश्र ने। और जो गुमान मिश्र है देखिए ये कौन है? ये आपके जो रीतिकालीन कृष्ण कवि इनको माना जाता है, प्रमुख रीतिकालीन कृष्ण कवियों में इनका नाम आता है। ठीक है, और इन्होंने कृष्ण चंद्रिका लिखी है। इसके अलावा जो प्रेम सखी है देखिए बख्शी हंसराज, ये जो रीतिकालीन कृष्ण कवियों में भी आते हैं और रीतिकालीन जो राम काव्य भी इन्होंने थोड़ा बहुत लिखा है, और इनका जो नाम है देखिए बख्शी हंसराज श्रीवास्तव इनका मूल नाम है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या इक्कीस, रीतिकालीन कवियों को कविता के सौदागर माना है। तो रीतिकालीन कवियों को कविता के सौदागर मानने वाले जो विकल्प नंबर चार डॉक्टर बच्चन सिंह, तो ये मानते हैं कि जो रीतिकालीन कवि हुए हैं वो क्या हैं, वो कविता के सौदागर हैं। ठीक है, हिंदी साहित्य के दूसरा इतिहास में इन्होंने ये बात कही है। नेक्स्ट देखिए, नक्शिक शीर्षक से काव्य के ग्रंथ नहीं लिखा, या नखशिख शीर्षक से किस कवि ने काव्य ग्रंथ नहीं लिखा है। तो एक चीज़ देखा होगा आपने Ritikal से संबंधित, आपका सतसई की रचना किसने नहीं की है, या फिर नखशिख, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, या सर्वांग निरूपक या अलंकार निरूपक, इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो यहाँ पर नखशिख पूछा है कि नखशिख किसने नहीं लिखा है। तो इनमें से देखिए मंडन ने नखशिख लिखा है, कुलपति मिश्र ने भी लिखा है, केशव ने भी और सुरति मिश्र ने भी, जबकि भूषण ने नहीं लिखा है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या तेईस है, देखिए बिहारी के प्रत्येक दोहे पर सवैया छंद किसने लिखा है। तो देखिए बिहारी के प्रत्येक दोहे पर जो सवैया छंद लिखा है वो लिखा है कृष्ण कवि ने, और कृष्ण कवि ने इनके जो बिहारी सतसई है सबसे पहली टीका इन्होंने ही लिखी है। तो इनकी सतसई की टीका का नाम क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इसके ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया था बिहारी के ऊपर, वहाँ पर हमने विस्तार से ये चीज़ें बताई हुई हैं। ठीक है, तो इनके दोहे पर सवैया छंद इन्होंने लिखे हैं कृष्ण कवि ने। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौबीस, असंगत कथन बताइए। तो देखिए गलत जो प्रश्न इसमें कथन है, रीतिकालीन कवियों को तीन श्रेणियां में विभाजित किया गया है, उद्भावक आचार्य, व्याख्याता आचार्य और कवि और शिक्षक। तो बिल्कुल सही है ये। उसके बाद कहते हैं कि देव कवि का काव्यशास्त्रीय मत विवेचन में विरोधाभास उन्हें अधिक प्रभावशाली आचार्य बनाने से रोकता है। तो ये बात भी सही है, इसीलिए तो उनको क्या मानते हैं कि वे आचार्य की श्रेणी में नहीं आते हैं, हालांकि वो रीतिकालीन कवियों में शामिल हैं, लेकिन वो प्रभावी नहीं बन पाते हैं। नेक्स्ट है तीसरा, देखिए रीतिकालीन काव्य काव्यांग निरूपण के अंतर्गत सर्वाधिक ग्रंथ छंद विवेचन के हैं। तो ये कथन अपने आप में गलत है। तो यहाँ पर अगर रस विवेचन होता तो ये कथन क्या होना था, सही कथन होना था। तो Ritikal में जो काव्यांग निरूपण के अंतर्गत सबसे ज़्यादा ग्रंथ आते हैं वो रस विवेचन के हैं, न कि छंद विवेचन के, इसलिए ये वाला कथन गलत है। तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। आखिरी जो प्रश्न है देखिए ये आपके लिए ही है कि क्या इस प्रश्नोत्तरी के बारे में आपकी प्रतिपुष्टि है, या क्या आप सोचते हैं कि ये जो प्रश्न हमने आपके बीच में रखे हैं ठीक है, सही है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको प्रश्नोत्तरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक एक अच्छी नॉलेज पहुंच सके। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।